सांवले गालों पर काजल की लंबी गीली लकीरें खींची चली जा रही थीं। आज बहुत दिनों के बाद तो वह खुलकर रो पा रही थी। दो राहे पर खड़ी जिंदगी से और उम्मीद भी क्या करे। चकाचौंध से भरी एक दुनिया उसे अपनी तरफ बुला रही थी, पर वह न जाने क्यों चली आई थी उस दुनिया से। ना ना, उसका कोई इंतजार करता हुआ नहीं था। घर पर कौन होगा? उसने खुद से पूछा। घर पर माँ होगी ना, रास्ता देख रही होगी। सुमित्रा नहीं आई, सुमित्रा नहीं आई। हे भगवान, ये सुमित्रा नाम, I hate this name, इतना पुराना जैसे राजा रामचंद्र के जमाने की रही हूं मैं। बड़े लोगों के घर झाड़ू पोछा करते करते वह लव हेट जैसे शब्द और I love you, I hate you या I love this, I hate this जैसे जुमले सीख गई थी और सीख गई थी अपने नाम से नफरत करना और अपने आप से प्यार करना। आखिर कमी क्या थी उसमें? अच्छी खासी तो है। खोड़ा कॉलोनी में पैदा न होकर हाईवे के पार जो फ्लैट्स की आलीशान दुनिया है वहां पैदा हुई होती तो आज वह भी कुछ कुछ होता है वाली अंजलि जैसी होती। उतनी ही सुंदर, उतनी ही कोमल। बड़े लोगों के फ्लैट उसे अपनी तरफ खींचते थे, पर वह केवल झाड़ू पोछे के लिए वहां नहीं जाना चाहती थी। वह जाना चाहती थी लड़कों की गर्लफ्रेंड बनकर, जहां उसके बालों में नई नई कलरिंग हो, हाई हील हो, छोटी छोटी ड्रेस हो, डांस हो और उस पर फिदा होने वाले कम से कम दो तीन लड़के तो हों। हाँ, वैसे उसकी खोड़ा कॉलोनी में तीन चार लड़के हैं जो उसके पीछे पड़े हैं, पर उनका क्या, उनका क्या स्टैंडर्ड। एक तो कूड़ा बीनता है साला, थू। आंखों से आंसू उसके मुंह में आ गए थे। आंसुओं का खारापन उस लड़के के कूड़े की बदबू में जैसे मिल गया। उसने साला कमीना कहकर थूक दिया। गला खखारा, अंदर से जो भी बह रहा था उसे सड़क पर साला कुत्ता कमीना मुझसे प्यार करेगा, औकात देखी है कहकर थूक दिया। फिर दूसरा लड़का कहीं पर नाई का काम करता है। ऐसा लगता है जैसे वह ना तो आदमी में ही है और ना ही औरतों में। हरामी खोड़े की इस कॉलोनी की हर लड़की के बारे में जानता है। उसकी दुकान में आते हैं कई आवारा बाल कटाने, तो बाल काटते काटते उनकी अय्याशियों के किस्से सुनता है और हर लड़की किसके साथ है या कौन कब लोधी गार्डन या कालिंदी कुंज गया था जिसे कहीं जगह नहीं मिली तो शाम होते ही नहर के किनारे झाड़ियों में कूड़े के ढेर के पास ही कौन किसके साथ कितने समय तक रहा।
कितना शरीर किसका गुलजार हुआ, ये सब उसे पता होता था। हरामी, क्या मैं वैसी हूँ? पूरे खोड़े गांव में मेरे जैसी न होगी। मैडम जी, क्या हुआ? कोई परेशानी है क्या? पुलिस वाले ने आकर पूछा। नहीं सर जी, ना जी, आप बहुत देर से यहाँ बैठी हैं ना, ये इलाका भली औरतों का है नहीं न रात में। सर जी, बस थोड़ी देर बैठी रहने दीजिए, अभी घर से कोई आएगा तो चली जाऊंगी। मर्जी है आपकी मैडम जी, वैसे ये होटल है ना, बहुत चालू है, आप संभल कर रहिएगा, बाकी मैं तो इस गाड़ी में हूं ही। क्या सर जी? ओ, मैंने कहा कि सौ नंबर वाली गाड़ी होटल के सामने ही खड़ी रहती है, आप चाहें या आपको कोई प्रॉब्लम हो तो झिझकना नहीं। थंकू सर जी। ओए, कोई नहीं लग रहा, पहली बार वाली है। उससे मिलकर अपने साथी से बोलते हुए उस पुलिस वाले ने कहा। उन लोगों की हंसी उसे अपने शरीर पर रेंगती सी महसूस हुई। ये कमबख्त शरीर ही सबसे बड़ी जड़ है परेशानी की। उफ, ये पहली बार, पहली बार शब्द उसे ऐसे ही लगता था जैसे उसके ऊपर कोई उसी एसिड की बारिश कर रहा हो जिससे वह अपना घिसा हुआ बाथरूम घिसती थी। उसे याद है जब उसके शराबी पिता ने उसके साथ शराब के नशे में बदतमीजी की थी और अपना शरीर उस पर थोपने की कोशिश की थी, कैसे दर्द में नहा गई थी। उसके बाप ने बेशर्मी से हंसते हुए कहा था, साली नखरे करती है, एकदम अपनी माँ पर गई है। शरीर है, दर्द तो होगा ही, पहली बार है ना, बाद में तो खुद ही मजे आएंगे। पर उसके शरीर को खुद पर से परे ढकेल कर भाग गई थी। बस उसके कानों में उसके बाप की पहली बार शब्द गूंज रहे थे। अपनी माँ से पूछना चाहती थी, पहली बार क्या होता है? ठिठक जाती, बेटी होकर माँ से इतना भीषण प्रश्न कैसे पूछ सकती है? सवाल के बाद माँ क्या उतनी ही ममतामयी रह पाएगी? पता नहीं कौन सी देवी दुर्गा काली का रूप धारण कर ले। जवाब में गाली ठुकाई भी संभव है। काम से दिन भर की थकी माँ के लिए आराम भर चारपाई चाहिए। कोई दुख दर्द की गाथा नहीं, कोई अनचाहे सवाल नहीं। बड़ी हिम्मत करके तो उसने पिता वाली बात बता दी। हैरान रह गई सुमित्रा कि माँ को अचरज न हुआ, जैसे उन्हें उम्मीद रही हो पिता से। माँ के चेहरे पर सावधानी के लक्षण जरूर उभरे। उस दिन से कोशिश करती कि बाप के साथ अकेली बेटियों को घर में छोड़कर न निकले। माँ को इतना ठंडा पाकर उसकी हिम्मत बढ़ गई। फिर उसने टनों भारी सवाल पूछ ही दिया, माँ तुम्हें पहली बार किसने चटा?
से एक थप्पड़ उसके गाल पर लगा। करमजली, साली अपनी माँ से ऐसे पूछती है? अरे हम औरतों का क्या होती है, इतने लोग गुजरते हैं ऊपर से, कभी ना कभी तो किसी ना किसी का पहली बार होता ही है। किसे किसे बताऊं, चल भाग यहाँ से। हम झुग्गियों की औरतों को इस्तेमाल की चीज समझते हैं लोग, धंधे वालियों पर पैसा फूंकाते हैं, हम तो फ्री में हैं, भाग यहाँ से। ओह, काश इतना ही सरल होता भागना तो वह भाग जाती, भाग जाती सड़क पार की रंगीनियों में, भाग जाती नोएडा जाने वाली हर कैब में, जिसमें वह सुबह सुबह इन्हीं फ्लैटों से तैयार होती लड़कियों को जाते देखती। वह क्या उनसे कम है? अगर उसे उसके अम्मा बाप ने पढ़ाया होता तो वह भी जा रही होती आज इतना ही मेकअप करके। जी आंटी, नहीं बस नहीं, अब नहीं करूंगी, मैं होटल के बाहर ही। जी जी आंटी। सुधा आंटी का फोन था। ये सुधा आंटी भी ना बहुत जल्दी रहती है उसे नई लड़कियों का सौदा करने की, डील करवाने की। हाँ, यही सुना था उनके बारे में। उसने यह भी सुना था कि वह कोठियों में काम दिलाती है। बाप के मरने के बाद माँ ने भी जब खाट पकड़ ली तो छोटा भाई बहनों की बहती नाक पोंछने वाली सुमित्रा पर घर की जिम्मेदारी आ गई। उधर उसका गुजर मकान मालिक भी उसे डराता था कि दो महीने से किराया नहीं दिया है, अब की बार सामान ही फेंक देगा। हाय, सामान फेंक देगा तो उसके भाई बहन तो अभी से आवारा हो जाएंगे। वैसे भी उन्होंने इसी नहर और नाले के किनारे रहकर आवारा होना ही है, पर अभी नहीं। ऐसे ही उसके पीछे पड़े तीसरे लड़के ने, जिससे कभी कभी वह बात कर लेती थी, कभी कभी उसके साथ जलेबी भी खा लेती थी, और जो कभी कभी पहली बार का सुख चाहता था और वह उसे सिर्फ पप्पी झप्पी देकर कृतार्थ करती रहती थी, ने उसे सुधा आंटी के बारे में बताया था कि वह कोठियों में झाड़ू पोछे का काम दिला सकती हैं। चली जा, कुछ ना कुछ तो करा देगी वह। सुधा आंटी, लोग बहुत कुछ कहते थे उनके बारे में पीठ पीछे, पर सामने तो सब उनकी तारीफें करते थे। और खोड़ा के अच्छे घरों के मर्द अपनी अपनी बीवियों को सुधा आंटी के हवाले छोड़कर निश्चिंत हो जाते थे कि चलो उनकी रात की दारू पक्की। अब जब बीवी कमा ही लेगी तो दिन में अपनी नोएडा में किसी फैक्ट्री में मजूरी करो और रात में बीवी की चिकचिक से भी दूर, अपनी पियो और जियो। पर रात में किसके यहाँ झाड़ू पोछा होता है?
सुधा आंटी सबसे पहले अपने यहाँ आने वाली हर लड़की को सजाती थी, संवारती थी, वह भी अपने ब्यूटी पार्लर में, जिसे उन्होंने घर पर ही खोल रखा था। उसमें वह सबको मेकअप करना सिखाती थी। एक अंग्रेजी सिखाने वाली भी थी जो thank you, sorry जैसे शब्द लड़कियों को सिखाती थी। उसने एक दिन पूछ ही लिया, आंटी क्या झाड़ू पोछे के लिए भी इतनी सबकी जरूरत होती है? सुधा आंटी कितना हंसी थी, अरे ये सब झाड़ू पोछा ही तो होता है, शरीर का झाड़ू पोछा। और सब हंसने लगी थी। और सबकी डिमांड अलग अलग, अधिकतर की डिमांड होती थी शादीशुदा घरेलू औरतें तो ज्यादा चूचपड़ न करें, दो घंटे बस उनकी इच्छाओं पर नाचें। और इसके लिए वे सब इतना पैसा देने के लिए तैयार रहते थे कि सुधा आंटी के प्लेसमेंट ब्यूरो में नौकरी करने वालियों की कमी नहीं होने पाती थी। एक बार जो सुधा आंटी के प्लेसमेंट ब्यूरो का हिस्सा बना तो वह बस बन ही जाता था, फिर और कहीं नहीं जा पाता था। कुछ झुग्गियों के अय्याश मर्द बीवियों को मारपीट कर भी सुधा आंटी के पास लाते थे। साली घर पर पड़ी रोटी तोड़ती है, कुछ करा दो, चार पांच छह मर्द छू लेंगे तो अपवित्र नहीं हो जाएगी। वैसे ही कौन सी सीता मैया थी, शादी से पहले भी तो सब कुछ करे बैठी है अपने यार के साथ। रात होते ही सुधा आंटी का ब्यूरो गुलजार होने लगता था। एक गाड़ी आती, उसमें नंबर के हिसाब से और कौन किसके पास जा रहा है के हिसाब से लड़कियां बैठती। आंटी के तमाम हुक्मों में से सबसे बड़ा हुक्म यही होता कि नखरे नहीं करना, जो कस्टमर बोले वह करना। ज्यादा नखरे करने से कस्टमर तुनक जाते हैं और तुनकने का मतलब है कि कस्टमर का हाथ से जाना, और कस्टमर के हाथ से जाने का मतलब है तुम्हारी कमाई ना होना। और लगभग सभी औरतें हाँ में सिर हिलाती। हाँ, घर में ही रहकर कौन सी रानी बनी बैठती हैं। ये काम वालियों की बस्ती भी, जहाँ पर रात होते ही कराहें और आहें पूरे माहौल में छा जाती थीं। दिन भर काम करने के बाद अपने आवारा पतियों की इच्छा पर शरीर को परोसने के बाद वे सब अपने सुख दुख साझा करने के लिए बैठ जाती थीं। पर उसकी माँ के साथ ऐसा नहीं होता था। उसकी माँ पिट लेती थी, अपना शरीर कुचलवा देती थी। फ्लैटों में झाड़ू पोछा करके जो पैसा आता था उसका बाप वह सब छीन लेता था, पर मजाल कि वह कुछ बोल भी दे। वह कुछ नहीं बोलती थी, बस जो उसका पति यानी उसका बापू बोलता था उसी में राजी हो जाती थी।
उसे इन कामवालियों की बस्ती में उठने वाली हर कराह और आह अपनी ही लगती थी और अपने दरवाजे पर बैठकर सबके दर्द बांटती। कभी कभी जब सुबह वह काम पर जा रही होती तो कुछ काम वालियां अपनी रात की कहानी सुना रही होती। वह बस इतना कहती, सुनो, बच्चे हैं कोठरी में जाकर किस्सा सुनाओ अंग्रेजी शराब का। और उसे समझ में ना आता था कि उसकी कॉलोनी में तो अंग्रेजी शराब की दुकान भी नहीं है, फिर भी ये अंग्रेजी शराब अब समझ में आ रहा है। कभी कभी तो उसे सही भी लगता है कि रात में उसका बाप ही कौन सा उसकी माँ को छोड़ देता था। देसी दारू की बदबू जरा सी कोठरी में फैल जाती थी और उसकी माँ उसके बाप के घर आते ही उसे भाई बहनों के साथ भगा देती थी। उसका बाप ही उस पर भद्दी नजर डालता, अरे है तो यह मेरी ही, आजा आजा। उसकी माँ उसे भगा देती। उसका मन होता कि अभी जाकर मंदिर में भगवान से पूछे कि अगर उसे सड़क के इस तरफ पैदा न कर दूसरी तरफ पैदा कर दिया होता तो उसका क्या बिगड़ जाता। बहुत समय हो गया है इसी मेकअप में यहाँ होटल के बाहर बैठे हुए। कैलामाइन बहुत लगा दिया था शायद, अभी तक मेकअप की परत हटी नहीं है। उसकी नज़र सामने वाली पुलिस की गाड़ी पर गई। सिपाही ने हाथ हिलाकर कहा, मैडम जी जैसी भी जरूरत हो बता देना, खाली ही हैं। तभी दूसरे वाले की आवाज उसके कान में पड़ी, यार शरीफ लग रही है, छोड़ना, बेचारी लग रहा है फंस गई है। मैं बेचारी, उसने सोचा। हाँ शायद उनके लिए मैं लग रही होंगी, पर इस होटल तक का सफर तो उसने खुद ही तय किया था। सुधा आंटी ने उसे सब कुछ बता दिया था। पहले उसकी ट्रेनिंग हुई थी कि कैसे उसे कस्टमर को खुश करना है, कैसे बोलना है, कैसा मेकअप करना है। अब पहले की तरह मेकअप नहीं होता जिससे ऐसी औरतें पहचान में आ जाती थीं। अब तो उन्हें घरेलू शरीफ औरतें चाहिए होती हैं। कभी कभी उसे शरीफ शब्द से सबसे ज्यादा चिढ़ होने लगती है। शरीफ कौन होता है, पर उसे क्या होता रहे शरीफ कोई भी। उसके लिए शराफत केवल इस समय अपने भाई बहनों का पेट भरना और उनके सपनों को पूरा करना है। उसके सपने आंसू पोंछते हुए उसने अपने शरीर पर अपने कस्टमर के ओठों का बोझ महसूस किया। फिर उसे अपने सपनों के साथ तौला। वाह देखो, अभी उसके सपने ही भारी थे।
उसके सपने कलर किए हुए बाल छोटी छोटी ड्रेस, पार्टियों में जाना, अंग्रेजी वाली शराब पीना। सुधा आंटी ने उससे कहा था कि उसके ये सभी सपने पूरे होंगे। वह रात में बस दो तीन घंटे बिता आए और दिन में कुछ भी करे, डांस सीखे, पढ़ाई करे, मेकअप करे, कुछ भी करे। पर रात का काम लोग क्या कहेंगे? सुधा आंटी ने कहा, कौन से लोग? किन लोगों से डर रही हो? जब तुम्हारा बाप जंगली बनकर तुम्हारी माँ को नोचता था, कोई आया बचाने? हाँ, सुधा आंटी ने ठीक ही कहा था। एक दिन उसके हाथ में उसकी माँ की पुरानी फोटो लगी थी। उसने पूछा, माँ ये कौन है? अरे नासपीटी कहाँ से मिली? काले बकसिया से। तो निकाली क्यों? पर ये है कौन? मैं ही हूँ। तुम? पर तुम्हारे बाल तो बहुत लंबे हैं और घने भी। हाँ, शैम्पू तो खरीदने के लिए पैसे नहीं होते थे तो काली मिट्टी से साफ करती थी मेरी माँ। उसका बाप देसी के नशे में आकर माँ के चेहरे पर तो नोचता ही था, पर उसने नोच नोच कर उसके सर के बालों को भी उसकी माँ को गंजा कर दिया था। माँ चीखती, पर उस बस्ती में ये चीख कोई नई बात तो थी नहीं। फिर एक दिन उसकी सारी चीखें बंद हो गईं। अब न उसके सर पर बाल बचे और न ही उसका चेहरा ही ऐसा बचा था जिसे वह और खराब कर पाए। और एक बरस पहले तो बापू ही चला गया। उसने उस दिन चैन की सांस ली थी। वह इन फ्लैटों में देखती छोटी छोटी बच्चियां अपने बापों से कैसे लड़ियाती थीं। वे अपने बाप के कंधे पर सर रखकर सोती रहती हैं और मैडम लोग तो एकदम रानी बनकर बैठी रहती हैं। क्या कभी उसके साथ ये सब होगा? या वह भी अपनी माँ की तरह एक अभिशप्त जीवन जिएगी? सुधा आंटी उसे समझाती, क्या फर्क पड़ जाएगा, देखो ये सब भी तो कर रही हैं, अपने पति से ज्यादा कमा रही हैं और देखो कोई भी इन्हें नहीं मारता। सुधा आंटी शायद अपने धंधे के कारण उन सब परेशानियों को कैलामाइन की परत के नीचे नहीं देख पाती थी, पर वह कैसे उन सब सपनों को अनदेखा कर दे। सुधा आंटी को क्या पता कि पति के पैसों से लोकल बाजार में जलेबी खाने में जो मजा है वह शरीर बेचकर पिज्जा खाने में नहीं। उसकी माँ की आंखों में उस मिठाई की कितनी खुशी होती थी जो उसका बाप कभी कभी लेकर आता था और नशे में नहीं होता था तो उसकी माँ के बाल भी काटता था। अपनी माँ का चेहरा देखकर वह भी खुश हो जाती थी। उसका मन होता था कि वह सुधा आंटी से पूछे कि क्या उन्हें बिल्कुल भी यह नहीं दिखता कि मेकअप की परत के नीचे इन औरतों की कई कसकें दबी हैं।
पति के पैसों से ही सिंगार करने की हसरत, पति के पैसों से गोलगप्पे खाने की हसरतें क्या ज्यादा मांगती हैं हम काम वालियों की बस्ती की औरतें? जो मांगती हैं वह भी मिलता नहीं, उसके लिए भी लात घूंसे ही मिलते हैं। हम काम वालियों की बस्ती केवल आहों और काराहों का हिसाब रखती है और जो सपनों का हिसाब रखती हैं उन्हें बहुत कुछ खोना पड़ता है और औरतें खोने के लिए तैयार भी हैं। सुधा आंटी इस तड़प को समझती हैं और वे इसी तड़प का हिसाब वसूलती हैं। वे जो मेकअप करती हैं उसी मेकअप में उस तड़प को इतना अंदर दफन कर देती हैं कि आंखों के काजल में मादकता और नशा ही रह जाता है। आंसू कहाँ जाते हैं उसे पता नहीं चलता। पर सुबह जब आंटी उन्हें पैसा देती हैं तो उस खुशी में छिपे दर्द को वह महसूस करती है। वह भी रोती है जब बगल वाली आंटी सुबह सुधा आंटी से पैसा लेते समय हंस पड़ती है, क्योंकि जब से उसके बाप ने जबरदस्ती की थी तब से वह जबरदस्ती के दर्द से ही कांपती रहती है। पर सुधा आंटी ने बताया था कि ये तो अंग्रेजी शराब वाले होते हैं ना, बड़ी नफासत से करते हैं सब कुछ। ओह, इस काम में नफासत भी होती है। एक दिन उसने अपनी माँ को अपने बाप के हाथों नंगा होते और बाप को उसे नोचते खसोटते देख लिया था। उसके मन में डर बैठ गया था। सब कुछ कितना भयानक होता है, पर अपने सपने पाने के लिए इस भयानक दौर से तो गुजरना ही होगा। एक तरफ उसके मन में डर पैदा होता तो दूसरी तरफ उसके मन में अपने सपने थे। वह क्या करे? सुधा आंटी ने कितनी खूबसूरत तस्वीर उसके सामने खींची है। जब मन हो तब काम करो और जब मन ना हो तो ना करो। रात में दो तीन घंटे का काम और फिर आराम। उसे हंसी आई थी पहले दिन तो। ये साले शरीफ घरों के आदमी दिन के उजाले में हम जैसियों की तरफ देखते भी नहीं, पर रात में कोई फर्क नहीं पड़ता। दिन में कौन जात हमारा पानी न छूले, अरे बुरका वाली नहीं, और रात में क्या जात, क्या बुरका और क्या घूंघट। हे भगवान, ईश्वर ने शरीर का सुख कैसा सुख बनाया है। ये आदमी सुबह उठते ही सब भूल जाते होंगे कि रात में किसके साथ थे। कोई गंगाजल डालता होगा तो कोई अजान पढ़ने बैठ जाता होगा और इधर हम लोग खुश हो जाते हैं, चलो अपना कुछ दिनों का काम तो चलेगा। वह दो पहचानों वाली हो जाएगी।
कोई उसे कॉलगर्ल कहेगा, कोई सेक्स वर्कर, पर वह क्या होगी? अगर वापस जाएगी तो ही कौन सी भली जिंदगी जी लेगी? क्या पता जो उसने उस लड़के के साथ किया, जलेबी खाते खाते वह उसके होने वाले मर्द को पता चल जाता तो वह भी उसके जूठन का ही आरोप लगाएगा। उसके होने वाले को फिर उसके साथ भी वही होगा जो उसकी माँ के साथ हुआ। नहीं नहीं, वह अपने शैम्पू से कोमल बने बालों के साथ कुछ बुरा नहीं होने दे सकती। उसे अपने चेहरे से भी बहुत प्यार है, उसे अपने शरीर से भी बहुत प्यार है, उसे भी डांस भी सीखना है, भाई बहनों का पेट भी भरना है और माँ की दवाई भी लानी है। उसे बहुत कुछ करना है और इस बहुत कुछ करने में कुछ समझौते करने पड़े तो क्या हर्ज है? क्या वह इन समझौतों की कीमत चुकाने के लिए तैयार है? क्या वह उस दर्द से गुजरने के लिए तैयार है? हाँ, क्यों नहीं? उसके सपने बहुत बड़े हैं, इन फ्लैटों से भी बड़े और अपनी कॉलोनी से तो बहुत ही बड़े। सुधा आंटी का फोन फिर आने लगा है। कस्टमर उसे परेशान कर रहा होगा। वह क्या करे? उसने फिर फोन काट दिया है। अब होटल से कोई आ रहा है। मैडम, आपकी मैडम का फोन आया है, आप या तो अंदर चलिए या हम उन्हें बुलाएं। ओ, ये सुधा आंटी भी ना बस परेशान ही कर देती हैं। सड़क पर जिस तरह स्ट्रीट लाइट खुलने और बंद होने की प्रक्रिया में लपलपा रही है, वैसे ही उसके मन में उसके सपने और नैतिकता और शराफत में से बारी बारी से कोई ना कोई आ रहा है। फोन बज रहा है। होटल वाला संदेशा देकर जा चुका। सुपरटेक वाली मैडम ने तो देखते ही मना कर दिया था और वो गौड़ गंगा वाली मैडम देर तक उसे घूरती रही। सारी बात तय कर ली और आखिर में मना कर दिया। अंतिम घर जहां उसने काम किया था, मैडम ने वहीं फोन लगाकर सुमित्रा के बारे में तसल्ली करनी चाहिए। फोन पर बात करते सुपरटेक वाली मैडम ने तो देखते ही मना कर दिया था और वो गौड़ गंगा वाली मैडम देर तक उसे घूरती रही। सारी बात तय कर ली और आखिर में मना कर दिया। अंतिम घर जहां उसने काम किया था, मैडम ने वहीं फोन लगाकर सुमित्रा के बारे में तसल्ली करनी चाहिए। फोन पर बात करते हुए मैडम का रंग बदलता रहा और सुमित्रा का दिल डूबता रहा। वह समझ गई कि यह काम भी गया हाथ से।
फोन कट होने के बाद मैडम का रंग बदल गया था। सॉरी, मैं तुम्हें नहीं रख पाऊंगी। मैंने तुम्हारे सारे किस्से सुन लिए। हम नहीं झेल पाएंगे यह सब। दो जवान होते बेटों का घर है, ऐसी छमक छल्लों को रखकर घर बर्बाद करना है क्या? आंटी कैसी बातें करते हो आप? वह मेमे आई। नो आंटी, मैम बोलो। मैं खिसिया गई थी। आपको मेरे काम से कोई शिकायत नहीं होगी। एक बार काम करवा कर तो देखो, आपको पता नहीं उन्होंने क्या बता दिया है। रुआंसी हो गई। हाथ से सब कुछ फिसलता सा लगा। एक और रिजेक्शन झेलना पड़ेगा। वे क्या बताएंगी, तेरे लक्षण ही तो देख रही हूँ। जब से आई है कान में मोबाइल का वायर लगा ही हुआ है। पता नहीं मेरी बात सुन रही है या गाने। गाना ऑफ कर रखा है। आप मेरी बात तो सुनो। ना ना, तुझे उर्मिला ने भेजा है ना, जरा उसको भेजियो मेरे पास, कुछ बात करनी है। मुझे काम वाली चाहिए, मनोरंजन का साधन नहीं। बता रही थी तेरी पहली मैडम कि तेरे ख्वाब हैं बड़े बड़े, तुझे डांस भी सीखना है, गाना भी गाना है, मॉल भी घूमना है, नाइट शो भी देखना है, दिन भर मोबाइल पर लगे रहना है, काम क्या करेगी? उन्होंने ऐसा कहा आपसे? कितना झूठ बोलती हैं मैडम। सुमित्रा की आंखें फैल गईं। चल, वो झूठ बोलती हैं, पर तेरी वेशभूषा तो नहीं झूठ बोल रही ना? दिख तो रही है ना जैसा उन्होंने कहा। ये तू जो हीरोइन बनी फिरती है, बालों का पफ बनाकर, ये छोटे छोटे कपड़े, किसी ने टोका नहीं तुझे? कोई रखेगा ऐसी हीरोइन को? काम वाली चाहिए, नचनिया गवनिया नहीं, समझी? स्थूल काय मैडम हाथ नचा नचा कर उसे औकात पर ला रही थी। खुद दिन भर चेहरे की पुताई में लगी रहती थी। यहाँ भेजने से पहले उर्मिला ने बता दिया था कि मैडम कोई काम करना नहीं चाहती, उसे हेल्पर चाहिए, हर समय उसका ऑर्डर बजाए। सुमित्रा को तेज गुस्सा आया। काम तो नहीं देगी, ठीक से सुनाकर निकल जाएगी, किसी का उधार नहीं रखना। काम ही तो मांगने आई थी, भीख नहीं। काम न दें पर इस तरह अपमान क्यों कर रही हैं? मैडम, आप मुझे नचनिया गवनिया क्यों कह रही हैं? मैंने ऐसा क्या कर दिया? मैं पूछूंगी उन मैडम से जिन्होंने आपको मेरे बारे में गलत बातें बताई। जाती हूँ अभी। तमतमाती हुई उठ खड़ी हुई। मैडम मुस्कुराई। सुना है तू झाड़ू लगाते समय ठुमकती रहती है और रोटी बेलते समय गाने गाती है। पूरा घर डिस्टर्ब हो गया उनका। लोग पुकारते रहते हैं और तू सुनती कहाँ है? उनकी अपनी धुन में रहती है। फिर ये दिन रात फोन की घंटी बजती रहती है। क्या गलत कहा उन्होंने? तुझे सोसाइटी में तो काम मिलने से रहा, हम मिलने न देंगे, कहीं और काम ढूंढो। जाओ, पहले खुद को काम वाली जैसी बनाओ, फिर काम खोजो।
सुमित्रा बिना कुछ कहे निकल गई। मैडम पीछे से बकबकाती जा रही थी। जरा तेवर तो देखो, रहेगी झुग्गी में और सपने देखेगी बड़े बड़े। हाँ, गलत तो नहीं कह रही थी वे। सपने ही तो देख रही थी जिसकी कीमत उसे चुकानी पड़ रही है। कहीं काम नहीं मिल रहा है। अगर उसे संगीत पसंद है तो क्या बुरा है? वह काम के साथ नाचती है तो क्या जलजला आ जाएगा? अपने में ही तो मस्त रहती हूँ। मोबाइल पर गाने सुनना इतना क्यों अखर जाता है इन मैडमों को? बड़बड़ाती हुई जब सुधा आंटी के पास पहुंची तो वे इस बार सहानुभूति के मूड में दिखी। आंटी, क्या ही अच्छा होता कि मुझे नाचने गाने का ही काम मिल जाता। कहीं वो स्टेज पर भीड़ में नाचते हैं लड़के लड़कियां, आप जानते हो किसी को? हमें उसी ग्रुप में काम दिलवा दो ना प्लीज। कम से कम इज्जत की दो रोटी तो खा सकूंगी। मेरा नाचना गाना तो किसी को बुरा ना लगेगा। जानते हो आंटी किसी को? बताओ ना। सुधा ने इस विचित्र निगाहों से घूरा। तू क्या क्या करेगी जीवन में? कुछ भी क्लियर है तेरा? वहां भी पढ़े लिखे लोग चाहिए। कलाकार होते हैं कलाकार। थोड़ी देर वह चुप रही। सुमित्रा ने उम्मीद भरी निगाहें उन पर टिका दी। सुन, पता नहीं वो तुझे लेगा या नहीं। रोहित सर हैं, सोसाइटियों में बच्चों को वेस्टर्न डांस सिखाने जाते हैं। मैं उनसे बात करके देखूंगी। ये मेरी आखिरी कोशिश होगी। उसके बाद तुझे वही रास्ता पकड़ना पड़ेगा। सुधा आंटी ठहाका लगा रही थी। सुमित्रा को याद आया कि उसकी स्मार्टनेस देखकर कई काम वालियों ने अपने निकम्मे भाई भतीजों के लिए उसे पटाने की कोशिश की थी। एक लड़के से तो दो चार मुलाकातें भी हुई। तीसरी मुलाकात में मोमोज खाते खिलाते वह अपनी औकात पर आ गया। ये छोटे छोटे कपड़े नहीं पहनने दूंगा शादी के बाद। ज्यादा लटक झटक नापसंद हमें। मनी मन फैसला कर लिया, चाहे कदम किधर जाएं, वह खुद कहाँ जा रही है। उसके सपने उधर ले जा रहे हैं। सपनों का कसूर है। उसने कदम होटल की तरफ बढ़ा दिए। रुक, कहाँ जा रही है? उधर मत जा। सुमित्रा, आंटी ने भेजा है। कौन उसे ओरिजिनल नाम से पुकार रहा है यहाँ पर? वह पलटी। दांत निपोड़ता हुआ सुधा आंटी का चमचा तेजी से चला आ रहा था। साथ में कोई छोटे कद का छरहरा लड़का जैसा, पीठ पर पफ बैग लादे स्मार्ट दिख रहा था। चेहरे पर गंभीरता का आवरण चढ़ा है। क्या है यहाँ, तू क्या करने आया है इतनी दूर? क्या बात हो गई? सुमित्रा ने त्योरियां चढ़ा ली। इनसे मिल, रोहित सर हैं, डांस सिखाते हैं और इनका अपना ग्रुप भी है। सुधा आंटी के पास आए थे, इन्हें अपने ग्रुप के लिए डांसर चाहिए। तेरी जैसी पागल लड़कियां जाएगी तो बात कर ले, आखिरी चांस है, नहीं तो जिधर मरना हो मर। सुमित्रा को कुछ सुनाई देना बंद हो गया। वह हवा से भी हल्की होकर उड़ रही थी। हवा में कुछ मंत्र सा छिटक रहा था। हम आपको अभी मंथली पैसा नहीं देंगे, पर हर शो के तीन हजार रुपए देंगे। आप चाहें तो हमारे स्कूल में स्टे कर सकती हैं। पूरी तरह समर्पित होकर डांस में लगना होगा। कपड़े में नखरे नहीं, हर साइज के एक्सपोजर वाले भी पहनने पड़ेंगे। इज्जत पूरी मिलेगी। बहुत नाम है हमारे ग्रुप का। हम कोरस में नाचते हैं। बड़े बड़े मॉल्स और स्टार के साथ हमारा ग्रुप परफॉर्म करता है। बस जी, हम इतना ही शुरू में ऑफर कर सकते हैं, आप देख लो। सुमित्रा को लगा हवा से हल्की देह होती जा रही है, जो कभी कभी पतंग भी बन जाती है। एक डोर उसे सपनों की तरफ लिए जा रही थी। एक सपना डाउनलोड हो रहा था। यदि आपको यह कहानी अच्छी लगी हो तो कृपया चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।